Hello viewers, audio article programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा। तो आज हम चर्चा करेंगे जैन धर्म पर। आज का हमारा ये आर्टिकल प्राचीन भारत के इतिहास के महत्वपूर्ण भाग जैन धर्म से संबंधित है। दरअसल इस टॉपिक से यूपीएससी के प्रारंभिक और मुख्य दोनों ही परीक्षाओं में अक्सर ही सवाल बनाए जाते रहे हैं, तो इस लिहाज से ये टॉपिक परीक्षा के हिसाब से बेहद उपयोगी हो जाता है। साथ ही ये टॉपिक आपके उत्तर लेखन अभ्यास के दौरान गुणवत्ता में सुधार करने में भी सहायक होगा। हमारा ये आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के कला एवं संस्कृति खंड से जुड़ा हुआ है। तो चलिए लेख की शुरुआत करते हैं। भारत में धर्म, संस्कृति, दर्शन, विचार और कला की उत्कृष्ट परंपरा रही है। जब दुनिया के अन्य देशों में धर्म व दर्शन के अंकुर फूट ही रहे थे, तब भारत में स्थापित धर्म व दर्शन के विरोध में नए धर्म और उनके विचार आने शुरू हो चुके थे। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के उत्तरार्ध में मध्य गंगा के मैदान में तत्कालीन सामाजिक भेदभावपूर्ण वातावरण, आर्थिक क्षेत्र में हुए परिवर्तन और कठोर धार्मिक आडंबर जैसे कारकों ने नए धर्म के उदय की भूमिका तैयार की। इसी क्रम में अनेक धर्मों और संप्रदायों का उदय हुआ। इन्हीं में से एक था जैन धर्म। इसका उदय भी तत्कालीन वैदिक धार्मिक व्यवस्थाओं के विरुद्ध हुआ था। वैसे तो जैन धर्म की उत्पत्ति की प्राचीनता वैदिक युग से मानी जाती है, मगर इसे लोकप्रियता छठी शताब्दी ईसा पूर्व के उत्तरार्ध में मिली। इसे लोकप्रिय बनाने का श्रेय तीर्थंकर महावीर को दिया जाता है। यहाँ इस तथ्य को फिर से दोहरा देना ठीक होगा कि महावीर जैन धर्म के संस्थापक नहीं हैं, बल्कि ये जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर हैं। इन्होंने जैन धर्म में कुछ उदारता लाकर इसे सामान्य जन के लिए सुलभ बनाया, जिससे जनमानस में ये धर्म काफी लोकप्रिय हुआ। तो इस audio article में हम जैन धर्म से संबंधित तमाम पहलुओं पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उन पर बात करने से पहले mahavir jain पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। वे क्षत्रिय कुल और राज परिवार से संबंधित थे। लगभग 540 ईसा पूर्व में इनका जन्म वैशाली स्थित कुंडल ग्राम में राजा सिद्धार्थ और रानी त्रिशला के यहाँ हुआ था, जो ज्ञात्र वंश पर शासन करते थे। 30 वर्ष की आयु में Vardhaman Mahavir ने एक तपस्वी का जीवन जीने के लिए अपना घर छोड़ दिया और यात्रा पर निकल पड़े।
जैन धर्म की पवित्र पुस्तकों के अनुसार वैशाख माह के दसवें दिन वे बिहार के नालंदा जिला स्थित पावा नामक नगर में पहुंचे, जहां उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और जीवन की सत्यता अर्थात कैवल्य या प्रबुद्धता का अनुभव हुआ। कुछ अन्य उपाधियां भी उन्हें दी गईं, जैसे जितेंद्रिय यानी जिसने अपनी इंद्रियों पर विजय पाली हो, और निर्ग्रंथ यानी जिसने स्वयं को सभी बंधनों से मुक्त कर लिया हो। महावीर स्वामी ने आध्यात्मिकता के लक्ष्य को प्राप्त किया और दूसरे को मोक्ष या मुक्ति पाने का सही मार्ग सिखाया। उन्हें मानव शरीर धारण करने वाला भगवान का अवतार माना जाता था। आत्मा की शुद्ध स्थिति तक पहुंचने के लिए उन्होंने तपस्या और ध्यान किया था। बौद्ध धर्म की तरह ही जैन धर्म में भी वेदों की सत्ता को नकारा गया है। हालांकि बौद्ध धर्म के विपरीत जैन धर्म का आत्मा और आत्मा के अस्तित्व में विश्वास है। इसका मानना है कि यह आत्मा ही है जो अस्तित्व और ज्ञान का अनुभव करती है, न कि शरीर या मन, क्योंकि इन दोनों को पदार्थों का ढेर माना जाता है। तो इस तरह जैन धर्म के दर्शन के मूल में आत्मा ही है। चलिए अब जैन धर्म के दर्शन और शिक्षाओं को जान लेते हैं। महावीर ने सही धर्म या मार्ग के जरिए संसार में त्याग, कठोर तपस्या और नैतिकता विकसित करने पर जोर दिया। जैन नैतिक रूप से अपने धर्मों से बंधे हैं ताकि वे ऐसा जीवन जिएं जिससे अन्य किसी भी प्राणी को हानि न पहुंचे। रागद्वेषी शत्रुओं पर विजय पाने के कारण Vardhaman Mahavir की उपाधि जिन भी थी, अतः उनके द्वारा प्रचारित धर्म जैन कहलाया। जैन पंथ में अहिंसा को परम धर्म माना गया, क्योंकि उनका मानना है कि सब जीव जीना चाहते हैं और मरना कोई नहीं चाहता। यही कारण है कि इस धर्म में प्राणीवध के त्याग का उपदेश सबसे पहले दिया जाता है। इसके अहिंसा में केवल प्राणों का ही वध नहीं, बल्कि दूसरों को पीड़ा पहुंचाने वाले असत्य भाषण को भी हिंसा का एक अंग बताया गया है। महावीर ने अपने शिष्यों तथा अनुयायियों को उपदेश देते हुए कहा है कि उन्हें बोलते, चलते, उठते, बैठते, सोते और खाते पीते सदा यत्नशील रहना चाहिए। असावधानी पूर्वक काम भोगों में आसक्ति भी हिंसा है, इसलिए विकारों पर विजय पाना, इंद्रियों का दमन करना और अपनी समस्त वृत्तियों को संकुचित करने को जैन पंथ में सच्ची अहिंसा बताया गया है। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और वनस्पति में भी जीवन है, अतः पृथ्वी पर मौजूद एकेंद्रिय जीवों पर हिंसा करना भी इस धर्म में मनाही है। जैन पंथ का दूसरा महत्वपूर्ण सिद्धांत है कर्म। महावीर ने बार-बार कहा है कि जो जैसा अच्छा बुरा कर्म करता है उसका फल उसे अवश्य ही भोगना पड़ता है। उनका ये भी कहना था कि मनुष्य जो चाहे प्राप्त कर सकता है, जो चाहे बन सकता है, इसलिए अपने भाग्य का विधाता वह स्वयं है। जैन धर्म में ईश्वर को जगत का कर्ता नहीं माना गया। तप आदि सत्कर्मों द्वारा आत्मविकास की सर्वोच्च अवस्था को ही ईश्वर बताया गया है। यहाँ अवतारवाद को स्वीकार नहीं किया गया।
ज्ञानावरण, दर्शनावरण, वेदनीय, मोहनीय, अंतराय, आयु, नाम और गोत्र, इन आठ कर्मों का नाश होने से जीव जब कर्म के बंधन से मुक्त हो जाता है तो वो ईश्वर बन जाता है तथा राग द्वेष से मुक्त हो जाने के कारण वह सृष्टि के प्रपंच में नहीं पड़ता। इसके बाद अनेकांतवाद जैन पंथ का तीसरा मुख्य सिद्धांत है। इसे अहिंसा का ही व्यापक रूप समझना चाहिए। राग द्वेष जन्य संस्कारों के वशीभूत न होकर दूसरे के दृष्टि बिंदु को ठीक ठीक समझने का नाम ही अनेकांतवाद है। इससे मनुष्य सत्य के निकट पहुंच सकता है। इस सिद्धांत के अनुसार किसी भी मत या सिद्धांत को पूर्ण रूप से सत्य नहीं कहा जा सकता। प्रत्येक मत अपनी अपनी परिस्थितियों और समस्याओं को लेकर उदित हुआ है, अतः प्रत्येक मत की अपनी अपनी विशेषताएं हैं। अनेकांतवादी इन सब का समन्वय करके आगे बढ़ता है। आगे चलकर जब इस सिद्धांत को तार्किक रूप दिया गया तो ये स्यादवाद नाम से जाना जाने लगा। स्यादवाद सात भागों में बटा हुआ है, जो है स्यात अस्ति, स्यात नास्ति, स्यात अस्ति नास्ति, स्यात अवक्तव्य, स्यात अस्ति अवक्तव्य, स्यात नास्ति अवक्तव्य और स्यात अस्ति नास्ति अवक्तव्य। इन सात भागों के कारण ये सप्तभंगी नाम से भी प्रसिद्ध है। जैन धर्म में जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल नाम के छह द्रव्य माने गए हैं। ये द्रव्य लोकाकाश में पाए जाते हैं। जीव, अजीव, आश्रव, बंध, संवर, निर्जरा और मोक्ष ये सात तत्व हैं। इन तत्वों के श्रद्धान से सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती है। सम्यक दर्शन के बाद सम्यक ज्ञान और फिर व्रत, तप, संयम आदि के पालन करने से सम्यक चरित्र उत्पन्न होता है। इन तीन रत्नों को मोक्ष का मार्ग बताया गया है। जैन सिद्धांत में रत्नत्रय की पूर्णता प्राप्त कर लेने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। ये रत्नत्रय हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान तथा सम्यक चरित्र। मोक्ष होने पर जीव समस्त कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाता है। उसे अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख और अनंत वीर्य की प्राप्ति होती है और वो अंतकाल तक वहां निवास करता है और वहां से लौट कर नहीं आता। अब अगला सवाल है कि जैन धर्म के आचार विचार क्या हैं? तो जैन धर्म में आत्मशुद्धि पर बल दिया गया है। आत्मशुद्धि प्राप्त करने के लिए इसमें देह दमन और कष्ट सहिष्णुता को मुख्य माना गया है। निर्ग्रंथ और निष्परिग्रही होने के कारण तपस्वी महावीर नग्न अवस्था में विचरण किया करते थे। ये बाह्य तप भी अंतरंग शुद्धि के लिए ही किया जाता था। प्राचीन जैन सूत्रों में कहा गया है कि भले ही कोई नग्न अवस्था में रहे या एक एक महीने उपवास करे, मगर यदि उसके मन में माया है तो उसे सिद्धि नहीं मिल सकती है। जैन मत में आचार विचार के पालन करने को शूरों का मार्ग कहा गया है। जैसे लोहे के चने चबाना, बालू का ग्रास भक्षण करना, समुद्र को भुजाओं से पार करना और तलवार की धार पर चलना आदि दुस्साध्य है, वैसे ही निर्ग्रंथ प्रवचन के आचरण को भी दुस्साध्य कहा गया है। बौद्ध धर्म की भांति जैन धर्म में भी जाति भेद को स्वीकार नहीं किया गया है। प्राचीन जैन ग्रंथों में कहा गया है कि सच्चा ब्राह्मण वही है जिसने राग, द्वेष और भय पर विजय प्राप्त की है और जो अपनी इंद्रियों पर निग्रह रखता है। जैन धर्म में कर्मों के अनुसार ही ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र की कल्पना की गई है, न कि किसी जाति विशेष में उत्पन्न होने से। महावीर ने अनेक म्लेच्छ, चोर, डाकू, मछुए, वेश्या और चांडाल पुत्रों को जैन धर्म में दीक्षित किया था। इस प्रकार के अनेक कथानक जैन ग्रंथों में पाए जाते हैं। जैन धर्म के सभी तीर्थंकर क्षत्रिय कुल में पैदा हुए थे। इससे मालूम होता है कि पूर्व काल में जैन धर्म क्षत्रिय बहुल धर्म था, लेकिन आजकल अधिकांश वैश्य लोग ही इसके अनुयायी हैं। वैसे दक्षिण भारत में सेतवाल आदि कितने ही जैन खेती किसानी में लगे हैं। पंचमों में ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य इन तीनों वर्णों के पेशेवर लोग पाए जाते हैं। जिनसेन मठ के अनुयायियों को छोड़कर और किसी मठ के अनुयायी चतुर्थ नहीं कहे जाते। चतुर्थ लोग साधारणतः खेती और जमींदारी करते हैं। अब इन सब के अलावा जैन धर्म से जुड़े कुछ और सिद्धांत भी हैं, तो आइए अब इसे भी समझते हैं। पार्श्वनाथ के समय जैन धर्म में चार महाव्रत थे: अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह। महावीर ने पांचवा महाव्रत ब्रह्मचर्य को भी स्वीकारा। जैन संप्रदाय में पंचास्तिकाय सार, समय सार और प्रवचन सार को नाटक त्रयी कहा जाता है। जैन मत में तीन प्रमाण हैं: प्रत्यक्ष, अनुमान तथा आगम। जैन धर्म मुख्यतः दो संप्रदायों में बटा है, श्वेतांबर यानी श्वेत वस्त्र पहनने वाले और दिगंबर यानी कोई भी वस्त्र नहीं धारण करने वाले। जैन ग्रंथों में सात तत्वों का वर्णन मिलता है। इसमें पहला है जीव। जैन दर्शन में इस शब्द का प्रयोग आत्मा के लिए किया गया है और आत्मा जो चैतन्य स्वरूप है। दूसरा है आजीव। जड़ या अचेतन द्रव्य को आजीव या पुद्गल कहा जाता है। तीसरा है आश्रव और चौथा बंध। इसी तरह अगला संवर, निर्जरा और आखिर में मोक्ष है। जीवन व मरण के चक्र से मुक्ति को जैन धर्म में मोक्ष कहते हैं। जैन धर्म में श्रावक और मुनि दोनों के लिए पांच व्रत बताए गए हैं। तीर्थंकर आदि महापुरुष जिनका पालन करते हैं वह महाव्रत कहलाते हैं। इसमें पहला है अहिंसा। किसी भी जीव को मन, वचन व कार्य से पीड़ा नहीं पहुंचाना ही अहिंसा है। मतलब ये कि किसी भी जीव के प्राणों को घात नहीं करना। दूसरा है सत्य। इसका मतलब सदाहित, मित व प्रिय वचन बोलना। इसके बाद अगला है अस्तेय, जिसका मतलब बिना दी हुई वस्तु को ग्रहण नहीं करना या चोरी न करना है। फिर एक है ब्रह्मचर्य, यानी मन, वचन व कार्य से मैथुन कर्म का त्याग करना। और आखिरी है अपरिग्रह, पदार्थों के प्रति ममत्व का बुद्धिपूर्वक त्याग करना, यानी धन संचय नहीं करना। मुनि इन व्रतों का सूक्ष्म रूप से पालन करते हैं, जबकि श्रावक स्थूल रूप से। इसके बाद जैन धर्म में नौ पदार्थ माने गए हैं। जैन ग्रंथों के अनुसार जीव और अजीव ये दो मुख्य पदार्थ हैं। आश्रव, बंध, संवर, निर्जरा, मोक्ष, पुण्य व पाप अजीव द्रव्य के भेद हैं। इसके अलावा छह शाश्वत द्रव्य हैं।
जैन धर्म के अनुसार लोक यानी संसार छह द्रव्यों से मिलकर बना है। ये छह द्रव्य शाश्वत हैं, अर्थात इनको बनाया या मिटाया नहीं जा सकता है। ये हैं जीव, पुद्गल, धर्मास्तिकाय, अधर्मास्तिकाय, आकाश और काल। इन सभी के अलावा जैन धर्म में त्रिरत्न को भी स्वीकारा गया है। इसे रत्नत्रय भी कहते हैं। ये है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र इसमें शामिल होते हैं। सम्यक दर्शन यानी सही ज्ञान को प्राप्त करने के लिए तत्व निर्णय की साधना करनी चाहिए। यहाँ तत्व निर्णय का मतलब है कि मैं इस शरीर आदि से भिन्न एक अखंड अविनाशी चैतन्य तत्व आत्मा हूँ। ये शरीर मैं नहीं और ये मेरा नहीं है। जबकि सम्यक ज्ञान प्राप्त करने के लिए भेद ज्ञान की साधना करनी चाहिए। यहाँ भेद ज्ञान का मतलब जिस जीव का, जिस द्रव्य का, जिस समय जो कुछ भी होना है वह उसके समय की योग्यता अनुसार हो रहा है और होगा, उसे कोई फेर बदल नहीं सकता है। वही सम्यक चरित्र की साधना के लिए वस्तु स्वरूप की साधना करना चाहिए। सम्यक चरित्र का तात्पर्य नैतिक आचरण से है। पंच महाव्रत का पालन ही वो शिक्षा है जो चरित्र निर्माण करती है और पुनर्जन्म के चक्र से मुक्ति प्रदान करती है। रत्नत्रय आत्मा को छोड़कर अन्य किसी द्रव्य में नहीं रहता है। अब इन सब के बाद सवाल है कि इन सभी बातों के होते हुए भी आखिर जैन धर्म का प्रभाव कैसे कम हो गया। तो जैसा कि आपको पता है कि जैन धर्म भारत में एक समय में काफी महत्वपूर्ण धर्म माना जाता था। महावीर स्वामी के जीवन काल में इस धर्म का अच्छा खासा प्रचार प्रसार हुआ, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद कुछ दिनों तक ही इसका प्रचार प्रसार हो सका और बाद में इस धर्म के अनुयायियों की संख्या सीमित होती गई। इसके पीछे कई कारक जिम्मेदार रहे हैं। इसमें पहला है ब्राह्मण धर्म से गहरा मतभेद। दरअसल जैन धर्म का ब्राह्मण धर्म से गहरा विरोध था तथा ब्राह्मणों ने भी इस धर्म का सदैव विरोध किया। इस द्वंद्व के कारण भी जैन धर्म कमजोर हुआ। बारहवीं सदी में अजयपाल के शासनकाल तक जैनियों के मंदिर की आभा लगभग समाप्त हो चुकी थी। इसी तरह सिद्धांतों की कठोरता ने भी इस धर्म से लोगों को दूर रखा। इस धर्म के सिद्धांत अत्यंत कठोर थे, जिनका सर्वसाधारण लोग सुगमता पूर्वक पालन नहीं कर सकते थे, जैसे अहिंसा का कठोर सिद्धांत जिसे सभी लोग नहीं अपना सकते थे। इसके अलावा कठोर तप करके सभी शारीरिक कष्टों को सहन नहीं कर सकते थे। अगला था राजकीय आश्रय का अभाव। बौद्ध धर्म के प्रचार में अशोक व कनिष्क जैसे अनेक महान राजाओं ने जी जान लगा दी, लेकिन जैन धर्म को ऐसे महान राजाओं का अधिक संरक्षण नहीं मिल सका और यही जैन धर्म के पतन का प्रमुख कारण बना। जैन धर्म में अहिंसा का स्वरूप काफी कठोर व अव्यवहारिक था, जो धर्म के पतन का एक प्रमुख कारण बना। यहाँ जिस रूप से अहिंसा के प्रतिपालन का विचार प्रस्तुत किया गया था, उसका पालन जनसाधारण के लिए कठिन था। फलतः कृषि प्रधान भारतीय जनता जैन धर्म के प्रति उदासीन होने लगी और केवल नगर में रहने वाले व्यापारी वर्ग के लोग ही उसके प्रति आकर्षित रहे। कठोर तपस्या ने भी जैन धर्म को कमजोर करने में महती भूमिका निभाई थी। व्रत, कायाक्लेश, त्याग, अनशन केशकुंचन, वस्त्र त्याग व अपरिग्रहण आदि के अनुसरण पर जोर दिया गया, जो कि सामान्य गृहस्थ व्यक्ति के लिए इस प्रकार का तपस्वी जीवन जीना संभव नहीं था। इसके अलावा एक कारण संघ का संगठन भी था, जिसने संघ के स्वरूप को गैर लोकतांत्रिक बनाया। जैन संघों की संगठनात्मक व्यवस्था राजतंत्रात्मक थी। उसमें धर्माचार्यों और सामान्य सदस्यों के विचारों तथा इच्छाओं की अवहेलना होती थी, जिसके फलस्वरूप सामान्य जनता की अभिरुचि इसमें कम हो गई। हमें पता है कि किसी भी धर्म के प्रचार में उसके प्रचारकों की अहम भूमिका होती है और चूंकि जैन धर्म में बाद में अच्छे धर्म प्रचारकों का अभाव हो गया, इससे जैन धर्म के प्रसार का मार्ग अवरुद्ध हो गया। इसके बाद आगे भी प्रचार के लिए सतत व संगठित प्रयास नहीं हुए, जिससे जैन धर्म का दायरा भारत तक ही सीमित रह गया। ठीक इसी तरह धर्म में व्याप्त भेदभाव की भावना ने भी इस धर्म के पतन में अहम योगदान दिया। महावीर स्वामी ने जैन धर्म के द्वार सभी जातियों तथा धर्मों के लिए खोल रखे थे, लेकिन बाद में इसमें भेदभाव की भावना घर कर गई। इसके बाद आगे चलकर महावीर की मृत्यु के बाद जैन धर्म में विभाजन हो गया और धर्म दिगंबर एवं श्वेतांबर नामक दो संप्रदायों में बट गया। इस मतभेद के चलते धर्म के बचे खुचे अवशेष भी नष्ट हो गए। इसके बाद फिर मुस्लिम शासकों ने भारत पर आक्रमण किया तथा विजय हासिल कर जैन मंदिरों की नींव पर मस्जिदों और मकबरों का निर्माण किया। अलाउद्दीन खिलजी ने ऐसे अनेक जैन मंदिरों को धराशायी किया। अधिकांश जैनी तलवार के घाट उतार दिए गए तथा जैन पुस्तकालय नष्ट कर दिए गए। इन सभी कारणों के चलते जैन धर्म का विनाश हो गया। आइए अब वक्त हो चला है आज के अभ्यास प्रश्न का। तो सवाल है, जैन धर्म के पतन के बीज उसके सिद्धांत में ही छुपे थे। इस कथन के आलोक में अपना मत स्पष्ट कीजिए।